हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल stand bpsc में। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है, शायद आप लोगों को मालूम हो या कुछ लोगों को मालूम भी चल गया हो, जिनको मालूम नहीं है उनको हम अपडेट कर देते हैं। देखिए दोस्तों, चूँकि बाईस हज़ार जो बीएड वाले हैं उनकी नौकरियां दांव पर है, जो लोग नियुक्ति कर चुके हैं तो उनकी नौकरी खतरे में आ गई है। चूँकि यह हाई कोर्ट का फैसला है, उच्चतम न्यायालय ने हाई कोर्ट को सौंपा, हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया अपना, ठीक। चूँकि प्रॉब्लम कहाँ है, देखिए 2018 में हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया कि ये लोग योग्य हैं। कौन भाई योग्य हैं? यानी जो लोग बीएड वाले हैं, जिन्होंने बीएड कर रखा है, जो दो साल की डिग्रियां होती है, ठीक, या गवर्नमेंट से या प्राइवेट से या किसी अन्य राज्य से भी बीएड वाले हैं जिन्होंने कर रखा है या नौकरी कर रहे हैं, तो उनकी नौकरियां जो लोग बाईस हज़ार है, जो वैसे बीएड लोग जो कक्षा एक से लेकर पाँचवीं में जो नियुक्ति कर चुके हैं और पढ़ा रहे हैं, उनको अब हटना पड़ेगा, उनकी नियुक्तियां रद्द कर दी जाएगी। ये सीधे हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया है। क्योंकि पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुना दिया कि 2018 में कि बीएड वाले जो हैं, बीएड डिग्रीधारी वाले हैं, वो कक्षा एक से लेकर पाँचवीं तक योग्य हैं, वो पढ़ा सकते हैं, उनकी नौकरियां भी हो गई। और प्रॉब्लम आ गया इन बेचारों के लिए कि भाई अब ये लोग कहाँ जाएंगे, कोई ना कोई तो समाधान निकालना पड़ेगा, लेकिन कोई सोल्यूशन ही नहीं निकला है। अभी लास्ट में आपको हम दिखाएंगे कटिंग क्या है, उस कटिंग में क्या मेंशन किया गया है, ठीक। आप वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। अब लाइक कर दीजिएगा दोस्त, जो लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दीजिएगा, और जो लोग चैनल पर नए होंगे आप सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि इस तरह का अपडेट हम जो है फैक्ट पे आधारित तो आपको बताते रहें। आगे देख लेते हैं, अभी बताया था मैंने किसका नौकरी जाएगा, यानी बीएड वालों का जो प्राथमिक स्कूल में पढ़ा रहे हैं, ठीक, <clears throat> जो प्राथमिक स्कूल में पढ़ा रहे हैं उनकी नौकरियां जाएगी, ये हाई कोर्ट का फैसला है। हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया कि बीएड वाले योग अब नहीं है, क्योंकि 2018 में इसने बोला था कि योग है बीएड वाले, प्रॉब्लम खड़ा हो गई है बीएड वालों के साथ, डीएल वाले डीएलएड वाले के साथ नहीं। इसमें हाई कोर्ट ने फैसला अपना सुनाया कि जो डीएलएड वाले हैं उन्हीं की नियुक्तियां होगी, सिर्फ वही एक कक्षा एक से लेकर पाँचवीं तक में वैलिड होंगे, बाकी जो अभी बाईस हज़ार है उनको अब रद्द किया जाएगा। चूँकि आपने देखा होगा एक ट्वीट पे आया है कि पटना बाईस हज़ार नियोजित शिक्षकों की जाएगी नौकरी, जो लोग प्राथमिक स्कूल में बहाल शिक्षक हैं, जो शिक्षकों की नौकरी है उनकी नौकरी जाएगी। चूँकि बीएड डिग्रीधारियों पर कोर्ट ने कोर्ट का फैसला आया है कि ये प्राथमिक स्कूल के योग्य नहीं है, इनकी नियुक्ति तभी होगी जो लोग बीएड किए होंगे, बीएड भी होगा या वो लोग डीएलएड किए हुए हैं तो उनकी डिग्रियां बची रहेगी, नौकरियां बची रहेगी, ठीक है। और चीफ जस्टिस वी चंद्रन की खंडपीठ ने सुनाया फैसला कि 28 जून 2018 को एनसीटीई अधिसूचना को दी गई थी चुनौती, और अधिसूचना में बीएड डिग्री धारकों को उस समय योग्य माना गया था, लेकिन अब 2023 आ गया है दोस्तों, और बीएड वाले कई लोग नौकरी भी कर रहे हैं, बाईस हज़ार लोग उसमें नौकरी कर रहे हैं बीएड वाले सिर्फ। तो उन बीएड वालों को प्रॉब्लम उन लोगों के साथ देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये फैसला आ चुका है। ठीक है दोस्तों, तो समझ गए। तो अगर अच्छा है कि अगर आप लोग हैं तो इस बारे में अपना आ, क्या बोलते हैं डिपार्टमेंट में मालूम कर लीजिए क्या है क्या नहीं है। भविष्य में अगर मान लीजिए जो महीना आप उठाए हैं शायद आपको वो, वो भी वापस करना पड़े तो दिक्कत होगा, इसलिए अपना छानबीन कर कर पहले ही आप रिजाइन मारकर नौकरी दे दे और DElEd पर नौकरी ले, अगर कक्षा एक से पाँचवीं तक में है आप। तो उम्मीद करते हैं समझ गए आप लोग। ठीक है, तो अपना जांच पड़ताल कर कर जैसा भी होगा शिक्षा विभाग से जांच पड़ताल कर लीजिए, जो जिला शिक्षा पदाधिकारी होता है या ब्लॉक लेवल पर होता है, या सीधे आप डिस्ट्रिक्ट में चले जाएं, वहाँ से आप स्पष्ट रूप से मालूम चल ही जाएगा अगर वहाँ पर लेटर इस तरह का आया होगा तो। ठीक है दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें और लगे रहिए।